Hello and welcome back to Asset Guide YouTube channel. आज की इस वीडियो में हम क्रिप्टो और मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के बारे में बात करेंगे। वन इकोसिस्टम के साथ जो रिलेशन होने वाला है उसकी भी डिस्कशन करेंगे। हम वन इकोसिस्टम को यहाँ पर इसलिए इंक्लूड कर रहे हैं क्योंकि वन भी एक क्रिप्टो है और ये सभी क्रिप्टो रेगुलेशन के दायरे में आता है। जो डी एस सी पी वगैरह है वो एक अलग मैटर है, लेकिन अल्टीमेटली वन एक क्रिप्टो है। डिसेंट्रलाइज क्रिप्टो अभी ये बन चुका है, इसको आप पॉलीगन स्कैन डॉट कॉम पर वेरीफाई भी कर रहे हैं। तो टोटली डिसेंट्रलाइज है, तो क्रिप्टो के रूल्स रेगुलेशन सभी इस पर एप्लीकेबल होते हैं। अब देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ। अगर आप सबसे पहले मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट देखेंगे तो यहाँ पर देखिए गूगल करने पर भी आपको आता है prevention of money laundering act. और जब मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट लगता है तो वहाँ पर ई डी और इनकम टैक्स डिपार्टमेंट दोनों एक्टिव हो जाते हैं आप पर कार्रवाई करने के लिए। तो सबसे पहले देखिए इंडियन एक्सप्रेस की न्यूज़ है। यहाँ पर finance minister bring crypto asset under prevention of money laundering act, what are the implications. तो क्या इम्प्लीकेशंस होंगे वो सब यहाँ पर दिया हुआ है। मैं आपको डिटेल में बताऊंगा इम्प्लीकेशंस, लेकिन उससे पहले आ, इस न्यूज़ को थोड़ा सा हम और वेरीफाई करते हैं। यहाँ पर देखिए N D T V dot com की न्यूज़ है, crypto transaction virtual assets to come under money laundering act. तो क्रिप्टो ट्रांजेक्शन्स और वर्चुअल एसेट्स ये सभी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के अंदर आएंगे। और यहाँ पर finance minister today announce the crypto currency transaction would now come under ambit of money laundering provision. तो ये सब चीज़ें यहाँ पर होगी। अब देखिए इसमें क्या आ, सरकार की क्या रोल है वो भी यहाँ पर देखिए, the gazette of India तो यहाँ पर है, और मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस, तो ये देखिए भारत का राजपत्र, ये पूरा स्टाम्प है, C G D L A करके ये सारा certificate number G D V D सब कुछ है। यहाँ पर देखिए exchange between virtual digital asset and fiat currency, यानी कि अपने I N R को वन में कन्वर्ट करना या बी टी सी में कन्वर्ट करना, और बी टी सी को I N R में कन्वर्ट करना, इथीरियम को I N R में कन्वर्ट करना। Exchange between one or more form of virtual asset, यानी कि बिटकॉइन को इथीरियम में कन्वर्ट करना, इथीरियम को वन कॉइन में या फिर किसी भी दूसरे क्रिप्टो कॉइन में कन्वर्ट करना। जो ओ ई एस टोकन है वो सब अगर हम देखें तो वो अंडर मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के अंदर आता है। Transfer of virtual digital asset, अगर आप वर्चुअल डिजिटल एसेट ट्रांसफ़र करते हैं तो वो भी मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के अंदर आता है। सेफ कीपिंग, ये सारी चीज़ें हैं। तो चलिए अब हम आते हैं अपने टॉपिक पर कि ये किस किस तरीके से अगर आप एक्टिविटी करते हैं तो मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के अंदर आते हैं। इसके लिए मैं आपको कुछ चीज़ें बता देता हूँ। देखिए सबसे पहले यहाँ पर बात चल रही है प्रोफाइल डिप्लॉयमेंट की वन इकोसिस्टम के अंदर। तो वन इकोसिस्टम के अंदर जो प्रोफाइल डिप्लॉयमेंट हो रहा है यहाँ पर लग रही है पच्चीस यूरो की फ़ीस, और इस पच्चीस यूरो की फ़ीस को देने के लिए आपको करना पड़ रहा है किसमें, यू एस डी टी में या बी टी सी में पेमेंट।
तो ये पेमेंट जो है जब आप करते हैं क्रिप्टो एक्सचेंज पर तो इसमें आपको इंडियन एक्सचेंज से ये ट्रांसफ़र नहीं होता, आपको जाना पड़ता है Binance वगैरह पर, Binance Coinbase से वहीं से ट्रांसफ़र हो रहा है। तो ये इंटरनेशनल क्रिप्टो ट्रांजेक्शन हो रहा है। तो यहाँ पर भी आपका जो है यहाँ पर भी आप आ सकते हैं क्रिप्टो मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट के अंदर, ठीक। दूसरा, ये अमाउंट छोटा है, लेकिन जब आप ये समझिए कि एक एक रुपया जब एक लाख अकाउंट से जाता है तो वो एक लाख रुपया हो जाता है। तो आप पच्चीस यूरो कम मत समझिए, जब लाखों अकाउंट से पच्चीस यूरो जाएंगे तो वो कितना बड़ा अमाउंट बन जाता है। और गवर्नमेंट एजेंसी इस टाइम इंडिया से बाहर जा रहे क्रिप्टो ट्रांजैक्शन को ट्रैक कर रही हैं कि कहाँ पर कितना ट्रांजैक्शन जा रहा है। अब कुछ लोग, कुछ जो विद्वान हैं वो ये कहेंगे कि भाई वन के अंदर तो के वाई सी है, वन जो है के वाई सी है, और ये ये जो मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट है इसके अंदर के वाई सी वाले जो प्रोजेक्ट हैं, के वाई सी वाली जो कंपनीज हैं या रजिस्टर्ड हैं, उनको कोई इशू नहीं है। तो पहली बात तो ये कि जो वन इकोसिस्टम है वो इंडिया में रजिस्टर्ड नहीं है, पहली बात तो ये है। दूसरी ये कि के वाई सी तब मानी जाती है इंडिया के अंदर किसी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट इंस्टीट्यूशन के लिए के वाई सी तब मानी जाती है जब वहाँ पर पैन कार्ड इंक्लूड हो। तो पैन कार्ड अगर जैसे आप WazirX पर, CoinDCX पर या जितनी भी जैपे वगैरह एक्सचेंज है वहाँ पर आपका पैन कार्ड कंपलसरी है, क्योंकि पैन कार्ड से ही आपके ट्रांजैक्शन का रिकॉर्ड रखा जाता है। तो जब पैन कार्ड ही नहीं है तो फिर ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड कहाँ से आएगा, और सारा जो ट्रांजैक्शन है, ट्रांजैक्शन जो रहेगा वो सभी यहाँ पर अंडर इन्वेस्टिगेशन आ सकता है अगर आप एक बड़े अमाउंट में फंड को इधर उधर ट्रांसफ़र करते हैं। तो इस बात का बिल्कुल फोकस्ड रहिए इस चीज़ पर। अब दूसरी बात आ आती है कि क्या किस तरीके से कर सकते हैं, वन कॉइन का क्या होने वाला वो तो एक अलग मैटर है। सपोज़ करिए कि आज ही वन कॉइन से आपको एक्सचेंज मिल जाती है, आप वन कॉइन को अपने अकाउंट में अगर करते हैं विड्रॉल, तो यहाँ पर भी आपके पास आएगा ई डी या इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का नोटिस, ठीक है। दूसरा ये, अगर आप करते हैं वन को बी टी सी, क्योंकि कुछ लोग स्वैप स्वैप कर रहे हैं, अगर हम B T C, U S D T या फिर पॉलीगन ही समझ लो, पॉलीगन पॉलीगन में ही ट्रांसफ़र करते हैं तो ये भी आ जाता है अंडर मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट, और यहाँ पर भी आपके साथ हो सकती है ई डी के द्वारा इंक्वायरी, ठीक। अगर अगर हम आ, करते हैं बी टी सी को वन में कन्वर्ट या वन को बी टी सी में, तो ये हो गया, ये वाइस वर्सा रहेगा। तो ये चीज़ें बिल्कुल यहाँ पर एकदम ध्यान में रखनी है। और दूसरा ये, अभी पहली बात तो यही कि डील सेकर पर हम फिएट कन्वर्जन कर ही नहीं रहे। हालांकि डील सेकर या फिर वन इकोसिस्टम जो भी हैं, इनको अपना बिजनेस जो है वो रीजन्स के हिसाब से, जैसे इंडिया में है तो इंडिया की रूल्स रेगुलेशन के हिसाब से इसको फॉलो करना है। और सीधी सी बात यह है, अगर आप इंडिया में या फिर कहीं भी ई कॉमर्स बिजनेस भी करते हैं तो आपको वहाँ पर पैन डिटेल तो डालना ज़रूरी ही है। तो वन इकोसिस्टम में पैन कार्ड कंपलसरी होना चाहिए, तभी जाकर यहाँ लीगली हम इसको यूज़ कर सकते हैं और सही तरीके से इसको यूटिलाइज भी कर सकते हैं। हालांकि पैन कार्ड से ही हमारे सारे ट्रांजेक्शन के जो रिकॉर्ड हैं वो वेरीफाई होते हैं और हम मेन स्ट्रीम में आते हैं और हम टैक्स पेयर बनते हैं। और यदि हम पैन कार्ड का ही यूज़ नहीं करते तो हम फिर यहाँ पर कोई भी क्लेम नहीं कर सकते कि हम हमारी के वाई सी हुई हुई है, हमें ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड का पता है। तो वन इकोसिस्टम में पैन कार्ड इसीलिए नहीं है क्योंकि यहाँ पर ये सारा वर्चुअल जो एसेट है इसको मेन स्ट्रीम से साइड रखा गया है, मतलब अपार्ट फ्रॉम the regulation इसको रखा गया है। अगर आप जैसे हमारे बैंक नोट है हम उनको यूज़ करते हैं, वन इकोसिस्टम में जो पॉइंट है उनको यूज़ नहीं कर सकते हम किसी भी मेन स्ट्रीम के साथ। आप वन को ट्रांसफ़र नहीं कर सकते अपने बैंक में या फिर बैंक से नहीं ट्रांसफ़र कर सकते उसको वन में। आपको एक ही रास्ता है, वो है बी टी सी या फिर यू एस डी टी, इसी के द्वारा यहाँ पर पेमेंट का लेन देन होता है। तो जब बी टी सी से आगे हम किसी भी वेबसाइट पर आपके पॉइंट बनते हैं, चाहे वो यूरो में उसको कैलकुलेट करो या फिर वन के फॉर्म में करो, टोकन के फॉर्म में करो, कुछ भी करो, लेकिन यहाँ पर जब तक के वाई सी डॉक्यूमेंट नहीं है, के वाई सी में जब तक टैक्स डॉक्यूमेंट नहीं है, के वाई सी को प्रॉपर नहीं माना जाता। I D और एड्रेस ये दो डॉक्यूमेंट तो होते हैं के वाई सी करने के लिए, लेकिन यहाँ पर आपका टैक्स डॉक्यूमेंट भी होता है। जब आप फिनटेक की बात करते हैं या फिर फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन की बात करते हैं या फिर आप किसी भी क्रिप्टो की बात करते हैं, और क्रिप्टो के लिए भी आपको यहाँ पर टैक्स डॉक्यूमेंट होना ज़रूरी है। तो इस बात का बिल्कुल ध्यान रखें। ये मत समझिए कि अगर वन कॉइन में हमारी के वाई सी अप्रूव भी है तो हम बिल्कुल सेफ है, हमारे पास ई डी का कोई नोटिस नहीं आएगा। देखिए, अगर आप फंड को किसी भी तरीके से ट्रांसफ़र करेंगे, विड्रॉल करेंगे, तो आपको यहाँ पर ये ज़रूर दिखाना पड़ेगा कि हम इस पर टैक्स दे रहे हैं या फिर क्या है प्रोसेस, क्या इनवॉइस है। इनवॉइस का होना ज़रूरी है, अगर इनवॉइस नहीं रहेगी तो काफ़ी बड़ी प्रॉब्लम आ सकती है। तो यही था इस वीडियो को बनाने का मेन ऑब्जेक्टिव। और मैं ये सोच मतलब मैं ये सोच रहा हूँ कि क्या कभी वन इकोसिस्टम पैन कार्ड को भी इंक्लूड करेगा अपने डॉक्यूमेंट्स में। तो अगर पैन कार्ड इंक्लूड होगा तभी वन को फुल्ली लीगल समझा जाएगा। वन चाहे वो वन एजुकेशन वाला सिस्टम हो, जैसे अगर हम यहाँ पर देखें एक सौ दस यूरो का जो एजुकेशन पैकेज बाय करते हैं तो वहाँ पर भी आपको ना तो जी एस टी देना पड़ता है, ना यहाँ पर कोई टैक्स कटता है।
क्योंकि ये भी बाइंग बिटकॉइन में ही होती है। तो जब तक पैन कार्ड का यूज़ होना शुरू नहीं होता, जब तक आपका टैक्स कटना शुरू नहीं होता, इनवॉइस टैक्स वाली इनवॉइस नहीं मिलनी शुरू होती, तब तक काफ़ी दिक्कतें हैं। तो आपको यहाँ पर ये सेफ नोट माइंड में रखना है कि पैन कार्ड का यूज़ होने के बाद ही हम इसको ओपनली यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज़ केवल अपना सिस्टम खोल कर देखिए, करोड़ों में संपत्ति है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप वॉचिंग Asset Guide.